Balasore में हुए हादसे और घटनास्थल पर पहुंचे हैं। तो ये तस्वीरें देख रहे हैं आप, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी balasore पहुंच गए हैं। घटनास्थल का जायजा लेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। दरअसल इस हादसे में बड़ी संख्या में लोगों की जान गई है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी balasore पहुंच गए हैं, घटनास्थल पर पहुंचे हैं पीएम मोदी। अस्पताल में घायलों से मुलाकात भी करेंगे प्रधानमंत्री। ओडिशा ट्रेन हादसे में दरअसल 288 लोगों की अभी तक मौत की पुष्टि हो चुकी है और 1000 से ज्यादा लोग इस हादसे में घायल हुए हैं। घटनास्थल पर राहत और बचाव का काम अभी भी
Mr. Modi, you can see that Mr. Modi, uh, Mr. You can, you can just judge behind me, uh, uh, um, the, uh, the Honorable Prime Minister, he has come to ground zero to take stock of the situation, and you can see that he will be going into, into the, into this area to really see what's the ground situation.
राहत कोष से पहले ही ऐलान किया जा चुका है राहत का, जो मृतक हैं उनके परिवारों के लिए और जो घायल हुए हैं उनके लिए भी। और इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बैठक भी की थी, उसमें समझा भी था कि कैसे ये हादसा हुआ, रेल हादसा पेश आया है। और अब खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी balasore पहुंचे हैं। घायलों का हालचाल भी जानेंगे, घायलों से वो मिलेंगे भी। रेस्क्यू ऑपरेशन हालांकि लगातार चल रहा है। रेस्क्यू ऑपरेशन पर भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार नजर बनाए हुए थे और अब घटनास्थल पर balasore पहुंचे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। सीधी तस्वीरें हैं ये। और यहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो घायल हैं, जिनका इलाज चल रहा है, उनसे मिलेंगे भी, उनसे मुलाकात भी करेंगे। आपको बता दें कि 1000 से ज्यादा लोग जख्मी हैं जिनका इलाज चल रहा है इस हादसे में, जबकि 280 लोगों की जान अभी तक जा चुकी है। 280 लोगों की मौत की पुष्टि भी हो चुकी है। तो balasore में 3 ट्रेनें आपस में टकराई, इनमें एक मालगाड़ी भी थी। बहुत ही भीषण और दर्दनाक ये हादसा।
ये घटना स्थल की तस्वीरें और खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पहुंचे हैं जायजा लेने। तस्वीरों को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं, ये सीधी तस्वीरें हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पहुंचे हैं, हादसे का जायजा ले रहे हैं। कितना भयानक ये हादसा रहा होगा, इस एक तस्वीर को देखकर ही आप सहज अंदाजा लगा सकते हैं। ओडिशा के balasore में यह हादसा पेश आया था। पहले एक ट्रेन पटरी से उतरती है और उसके बाद दुरंतो जाकर वह तेज रफ्तार में उससे जा टकराती है। एक और ट्रेन फिर टकरा जाती है। तो जहां घटना घटी है वहां पहुंचे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। बेहद हृदय विदारक ये हादसा। हालांकि रेस्क्यू ऑपरेशन अभी भी चल रहा है, लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। 1000 से ज्यादा लोग जख्मी इस हादसे में हुए हैं। हालांकि पहले ही प्रधानमंत्री रा-, राहत कोष से राहत का ऐलान हो चुका है और इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बड़ी बैठक भी बुलाई थी। उस बैठक में भी इस हादसे के बारे में जाना था, समझा था कि आखिर हादसे की वजह रही क्या है, कैसे ये हादसा हुआ है। और अब घटना स्थल पहुंचे हैं। घटना स्थल पर ओडिशा के balasore में, जहां ये बेहद ही हृदय विदारक घटना घटी है। तीन ट्रेनें आपस में टकराईं, 288 लोगों की अभी तक जान जाने की पुष्टि भी इस हादसे में हो चुकी है। 1000 से ज्यादा लोग घायल हैं। आपको बता दें, यहां पर घायलों से भी मिलेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी।
ଅଧିକାରୀ ମଧ୍ୟ ସାମିଲ ରହିଛନ୍ତି। ତେବେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଏନଡିଆରଏଫ କଥା କୁହନ୍ତୁ, ଓଡ୍ରାଫ
तो दरअसल तीन ट्रेनें आपस में टकराई थी। पहले कोरोमंडल एक्सप्रेस पटरी से उतर गई थी और एक मालगाड़ी से जा भिड़ी तेज रफ्तार में, और इसके बाद दूसरी तरफ से आ रही दुरंतो इन ट्रेनों से जा टकराई। तीन ट्रेनें, इनमें एक मालगाड़ी आपस में टकराए और बहुत ही गंभीर यह हादसा। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहले घटनास्थल पर पहुंचे हैं, घायलों से भी वो मुलाकात करेंगे। ये दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, एक जब वो हेलीकॉप्टर से घटना जहां पर घटी वहां उतरकर जाते हुए, दूसरा खुद जायजा ले रहे हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी घटनास्थल पर पहुंचे हैं। आपको बता दें कि ओडिशा में हुए ट्रेन हादसे के बाद यहां लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है और इस रेस्क्यू ऑपरेशन का जायजा लेने, घटनास्थल पर मुआयना करने के लिए खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पहुंच गए हैं। घटनास्थल पर जो मुआयना हो रहा है इस वक्त आप देख सकते हैं तस्वीरों में, वहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और रेल मंत्री उनके साथ मौजूद हैं, अधिकारियों का पूरा दस्ता वहां मौजूद है और प्रधानमंत्री घटनास्थल पर जायजा लेने के लिए पहुंचे हुए हैं। घटनास्थल पर इस वक्त मौजूद हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और कैसे यह हादसा हुआ और क्या कुछ स्थिति है इसका आकलन करने के लिए प्रधानमंत्री खुद यहां पहुंचे हैं। बालासोर से तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं और घटनास्थल पर पीएम मोदी के पहुंचने के बाद वहां इस वक्त आप देख सकते हैं तस्वीरें काफी जो हादसे के बाद की स्थिति है उसके बारे में मुआयना करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हालात का जायजा लेने के लिए यहां पहुंचे हैं। दरअसल ये जो पूरा हादसा हुआ, इस हादसे ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया और अब तक के सबसे बड़े हादसे का ये इस वक्त मंजर इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं और खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी घटनास्थल पर जायजा लेने के लिए पहुंचे हैं। 288 लोगों की मौत, 1000 से ज्यादा लोगों का घायल होना और राहत और बचाव कार्य इस दौरान जारी है। हालांकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद यहां पर जायजा लेने के लिए पहुंचे हैं। इससे पहले लगातार घटना के बाद से ही, दुर्घटना के बाद से ही यहां रेल मंत्री मौजूद थे और उनके साथ कई और अधिकारी राहत और बचाव कार्य के लिए एसडीआरएफ, एनडीआरएफ की टीम और मौके पर स्थानीय लोगों के साथ साथ पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी भी वहां जायजा लेने के लिए पहुंची थीं और अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे हैं बालासोर से। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं घटनास्थल पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे हैं और उनके साथ रेल मंत्री भी मौजूद हैं। तस्वीरें आप जो इस वक्त देख रहे हैं, दरअसल हालात का जायजा लेने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पहुंचे हुए हैं और घटनास्थल पर पीएम मोदी हादसे के बाद की स्थिति को समझने के लिए, हालात का जायजा लेने के लिए पहुंचे हुए हैं। एक उचित दूरी पर मीडिया कर्मचारियों को रोक दिया गया है। वहां पर राहत और बचाव कार्य में लगे जो एनडीआरएफ, एसडीआरएफ की टीम्स हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां अधिकारियों से बातचीत करते हुए इस वक्त आप तस्वीरें देख सकते हैं। घटनास्थल पर पीएम मोदी पहुंचे हैं बालासोर में, जहां भुवनेश्वर पहले इनका एयरपोर्ट पर प्लेन लैंड हुआ, उसके बाद अब हेलीकॉप्टर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पहुंचे हैं घटनास्थल पर, जो कि एक टेम्पररी हेलीपैड भी यहां पर बनाया गया है। और जानकारी ये भी मिल रही है कि इस बड़े रेल हादसे के क्या कारण रहे ये तो जांच के बाद स्पष्ट होगा बेहतर तरीके से, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी घटनास्थल पर पहुंचे हैं हालात का जायजा लेने के लिए। एसडीआरएफ और एनडीआरएफ की टीम वहां पर मौजूद हैं और राहत और बचाव कार्य लगातार किया जा रहा है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब यहां पर हालात का जायजा लेने के बाद अब घायलों से मुलाकात करने के लिए भी जाएंगे। तस्वीरें लगातार हम आपको दिखा रहे हैं। साथ ही आपको ये भी बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के घटनास्थल पर पहुंचने के बाद की ये तस्वीरें हैं और दो तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रही हैं जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हादसे के बारे में जानकारी लेने के लिए पहुंचे हैं और पीएम मोदी के साथ रेल मंत्री और उनके सुरक्षा गार्ड्स और साथ ही अधिकारियों का पूरा दस्ता वहां मौजूद है। तस्वीरें इस वक्त दो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। घटनास्थल का जायजा लेने के लिए पहुंचे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। आपको बता दें कि इस हादसे ने पूरे देश को हिलाकर रख दिया, झकझोर कर रख दिया, सोचने पर मजबूर कर दिया कि हम क्या विकास की वो रफ्तार पकड़ने में अभी पिछड़ रहे हैं, क्या रफ्तार पकड़ने की आवश्यकता है या फिर अभी पहले जान बचाएं, क्योंकि इस तरह का हादसा ये बात स्पष्ट करता है कि अभी बहुत काम करने की आवश्यकता है और इस काम में जो तत्परता है उसकी क्या कमी कहीं रह गई, किस वजह से ऐसा इतना बड़ा दुर्घटना होना। इस वक्त तस्वीरें आप देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय मंत्री ashwinivaishnav, dharmendra pradhan यहां पर हालात का जायजा लेने के लिए पहुंचे हैं और प्रधानमंत्री के साथ dharmendra pradhan, ashwinivaishnav और उनके अधिकारीगण वहां मौजूद हैं। इस वक्त हालात क्या है, कैसे ये दुर्घटना हुई, क्या कुछ वस्तुस्थिति इस वक्त दुर्घटना स्थल पर है, इसके बारे में जानकारी लेने के लिए प्रधानमंत्री खुद घटनास्थल पर पहुंचे हैं और तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। अपनी कैबिनेट के दो सहयोगियों के साथ प्रधानमंत्री वहां पर पहुंचे हैं हालात का जायजा लेने के लिए। तीन ट्रेन्स के दुर्घटनाग्रस्त हो जाने के बाद ये हालात यहां पर बने हुए हैं और ऐसे में इस हादसे ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया है और इसकी वजह से जितना नुकसान हुआ, चूंकि इंसान की जान सबसे ज्यादा कीमती है, 288 बहुमूल्य जानों को हमने खो दिया। और अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त वहां पहुंचे हैं, जो एक फौरी तौर पर एक कक्ष वहां पर बनाया गया है, एक टेम्पररी कक्ष वहां पर बनाया गया है जहां अधिकारियों की टीम मॉनिटरिंग के लिए लगी हुई है और हालात का जायजा लेने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पर पहुंचे हैं और तस्वीरें हम आपको दिखा दें। ये दरअसल एक एक टेम्पररी एक कक्ष वहां बनाया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पहुंचे हैं हालात का जायजा लेने के बाद और यहां उन अधिकारियों से, उन कर्मचारियों से बात हो रही है जो इस वक्त वहां थे। हालात के नियंत्रण में हालात को लाने के लिए लगातार प्रयासरत हैं जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त। आपको बता दें कि ये जो पूरी दुर्घटना घटित हुई है, इस दुर्घटना के बाद लगातार जो राहत और बचाव कार्य चल रहा है उस पर निगरानी उनकी है और इस हालात को कैसे काबू करना है, कैसे इस दुख की घड़ी में इस विपरीत परिस्थिति से निकलना है, इसके लिए यहां पर खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे हैं हालात का जायजा लेने। और ये दरअसल ओडिशा में जो ट्रेन हादसा हुआ, जिस हादसे ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया, 288 बहुमूल्य जानें इसमें चली गईं, 288 लोगों की आ, मौत हो गई और 1000 से ज्यादा लोग को चोट आई है। हालांकि इस हादसे के बाद लगातार जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो अंजाम दिया जा रहा है। एसडीआरएफ, एनडीआरएफ की टीम्स पूरी मुस्तैदी के साथ यहां पर स्थानीय पुलिस प्रशासन सुरक्षा बलों के साथ डटे हुए हैं, जुटे हुए हैं। किसी भी तरह की कोई परेशानी अब ना हो आगे इस हादसे के बाद हालात को बेहतर करने के लिए, संभालने के लिए सभी जुटे हुए। हालांकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त आप देख सकते हैं वहां पर बातचीत करते हुए और ये तस्वीरें जो हम आपको दिखा रहे हैं, दरअसल ये ओडिशा में हुए इस ट्रेन हादसे के बाद की तस्वीरें हैं जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां पर पहुंचे हैं और इस हादसे में जान गंवाने वाले पीड़ित परिवारों को मुआवजा भी दिया जाएगा और साथ ही हालात को बेहतर करने के लिए उसे अभी घायलों का हालचाल जानने के लिए भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आगे जाने वाले हैं। फिलहाल आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त जो तस्वीरों में आप देख रहे हैं, वहां एक टेम्पररी रूम बनाया गया है, जहां पर एक कैंप नुमा ये रूम बनाया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां अधिकारियों के साथ बैठे हुए हैं और यहां जो स्थिति है, क्या कुछ अभी काम करने की आवश्यकता है, किन किन इक्विपमेंट्स की, किन सहयोग की आवश्यकता रहेगी, केंद्र सरकार के द्वारा क्या कदम उठाए जाएंगे आगे, इन सब विषयों पर प्रधानमंत्री संभवतः वहां पर बात करेंगे अधिकारियों से भी और जो पीड़ित परिवार के लोग हैं उनसे हालचाल लेंगे, जो घायल लोग हैं उनसे मुलाकात करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तस्वीरों में हम आपको दिखा दें और वहां पर सभी अधिकारी पहुंचे हुए हैं और तस्वीरें आप देख सकते हैं, वहां पर जो और आम लोग हैं उन्हें इससे दूर रखा जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां पर बातचीत करते हुए और एक शख्स उनसे बात कर रहे हैं। अब ये कौन है इसके बारे में थोड़ी डिटेल कुछ ही देर में हम आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे हैं और उनके साथ उनकी कैबिनेट के दो सहयोगी, रेल मंत्री और शिक्षा मंत्री, दोनों ही मौजूद हैं। आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री के दाएं तरफ रेल मंत्री खड़े हैं और बाएं तरफ शिक्षा मंत्री dharmendra pradhan खड़े हैं। और ये जो एक मैप वहां पर प्रधानमंत्री को दिखाया जा रहा था और इस मैप के माध्यम से कैसे आगे कार्रवाई की जानी है, क्या उसमें व्यवस्था है, इसके बारे में प्रधानमंत्री को ब्रीफिंग दी जा रही थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उसके बारे में जानकारी लेते हुए स्थानीय यहां पर जो अधिकारीगण हैं वो वहां पहुंचे हुए हैं और सभी अधिकारियों को प्रधानमंत्री ने इस वक्त यहां पर तलब किया है। क्या हालात हैं, क्या स्थिति है, उसके बारे में वहां पर डिटेल्स दी जा रही है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि वो जानकारी दे रहे हैं क्या कुछ आगे अभी किया जाना है, कैसे आगे की स्थिति है नियंत्रण में लाए जाने के लिए। हालांकि काफी संख्या में मीडिया के कर्मचारी भी वहां पर मौजूद हैं, मीडिया के लोग वहां पहुंचे हुए हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हालात का जायजा लेने के लिए ग्राउंड जीरो पर पहुंचे हैं। और इस balasore में हुए दुर्घटना के बाद जिसने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया, इस हादसे ने हिला कर रख दिया और सोचने पर मजबूर कर दिया कि क्या अभी रेलवे के लिए अभी हमें और कदम उठाने होंगे, उसकी सुरक्षा में अभी कमी है और सुरक्षित रेल यात्रा क्या हमें पूरी तरह से मिल पाएगी, क्योंकि ये हादसा जो है बेहद भीषण, बेहद भयानक ये हादसा है, बहुत ही दर्दनाक ये हादसा है। 288 लोगों की यहां पर मौत हो गई है और इस रेल हादसे ने हिला कर रख दिया, सोचने पर मजबूर कर दिया। और अब तस्वीरें जो आप देख रहे हैं, प्रधानमंत्री खुद स्तब्ध हैं इस हादसे से और हादसे के बाद उन्होंने सोशल मीडिया पर भी इसके बारे में शोक प्रकट किया था और खुद अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पर हालात का जायजा लेने के लिए पहुंचे हैं। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जो इस वक्त आप तस्वीरें देख रहे हैं। दरअसल ये तस्वीरें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के उस कक्ष की तस्वीरें हम दिखा रहे हैं जहां पर एक टेम्पररी यहां कक्ष बनाया गया है। प्रधानमंत्री वहां पहुंचे हैं और हालात के बारे में जानकारी ले रहे हैं, क्या किस तरह की व्यवस्था यहां पर है, क्या काम चल रहा है और इसके बारे में पूरे हादसे के बारे में वो बता रहे हैं। वहां पर मौजूद जो अधिकारी हैं इस वक्त सारी जानकारी उनसे साझा कर रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जो कि दिल्ली से चले, भुवनेश्वर एयरपोर्ट उतरे और एयरपोर्ट से वहां पर balasore एक टेम्पररी हेलीकॉप्टर हेलीपैड बनाया गया और हेलीकॉप्टर के माध्यम से प्रधानमंत्री वहां पहुंचे हैं। और काफी गर्मी है वहां पर इस वक्त, जो स्थिति है वो काफी विपरीत है और ऐसे माहौल में इस तरह खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां पर जायजा लेने के लिए पहुंचे हैं। और आपको बता दें कि इससे पहले जो कुछ इस तरह की परिस्थितियां बनी जिसमें मौके पर खुद रेल मंत्री बिल्कुल दुर्घटना के ठीक बाद वहां पर पहुंच गए थे और किसी भी तरह से ज्यादा से ज्यादा लोगों को बचाया जाए और घायलों को जल्द से जल्द वहां पर राहत पहुंचाई जाए, इसके लिए अब वहां पर मौजूद देखिए अधिकारियों से सभी अधिकारी वहां पर पहुंचे हुए हैं, लाइन से सभी बैठे हुए हैं, बारी बारी से उनसे प्रधानमंत्री जानकारी लेते हुए और जो स्थानीय प्रशासन के अधिकारीगण हैं वहां पर जुटे हुए हैं और उनको समय समय पर अब प्रधानमंत्री एक के बाद एक बुला रहे हैं, उनसे हालात का जायजा ले रहे हैं, पूछ रहे हैं क्या कुछ चल रहा है और क्या काम करने की आवश्यकता है, क्या कुछ अभी यहाँ पर संभवतः इस, इस पूरे रेस्क्यू ऑपरेशन को किस तरह से अंजाम दिया जा रहा है, इसके बारे में भी प्रधानमंत्री जानकारी ले रहे थे। और अभी तस्वीरें देखिए, अब वहां से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी निकलते हुए और उनके जो सुरक्षा गार्ड्स हैं, एक एक सुरक्षा चक्र वहां पर उन्होंने बनाया हुआ है। प्रधानमंत्री चूंकि आम लोगों के बीच हैं इस वक्त और हालात का जायजा लेने के लिए खुद पहुंचे हैं। और तस्वीरें जो आप देख रहे हैं इस वक्त, ये जो तस्वीरें हम balasore से उस हादसे के बाद की ग्राउंड जीरो पर जो जायजा लेने के लिए प्रधानमंत्री पहुंचे उस वक्त की ये तस्वीरें, ये अभी सीधी तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पर जो पुलिस कर्मचारी हैं, अधिकारी हैं, सुरक्षाकर्मी हैं और स्थानीय जो अधिकारी हैं, प्रशासनिक अधिकारी हैं, वो भी मौके पर मौजूद हैं। और इस वक्त किसी भी तरह से बेहतर से बेहतर यहाँ पर रेस्क्यू ऑपरेशन को करके रखना है, इसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद मौके पर पहुंचे हैं और खुद रेल मंत्री, शिक्षा मंत्री दोनों ही जो कि इसी क्षेत्र से आते हैं और इस वक्त यहाँ पर पहुंचे हुए हैं और खुद मौके पर प्रधानमंत्री भी पहुंचे हैं हालात का जायजा लेने के लिए। और इस हादसे में जो भी किसी भी तरह की कोई कमी नहीं होनी चाहिए, इसके लिए प्रयास लगातार सभी किए जा रहे हैं, जिसमें चाहे वो एसडीआरएफ हो, एनडीआरएफ की टीम्स हो, मौके पर स्थानीय पुलिस प्रशासन, सुरक्षा बल और सभी प्रशासनिक अधिकारी मौके पर पहुंचे और प्रधानमंत्री अधिकारियों से बातचीत करते हुए उनको ब्रीफ करते हुए अधिकारी और अधिकारियों को निर्देश देते हुए प्रधानमंत्री को आप देख सकते हैं इस वक्त यहाँ ये वो बड़ा रेल हादसा, एक ऐसी दुर्घटना जिसने सोचने पर मजबूर कर दिया, एक ऐसी दुर्घटना जो कि अब तक के सबसे बड़े रेल हादसों में गिनी जाएगी। 288 लोगों की बहुमूल्य जान चली गई और इसकी वजह से दो सौ अट्ठासी परिवारों को बहुत बड़ी क्षति हुई है और ग्यारह, माफ कीजिएगा, एक हजार से ज्यादा लोगों को यहां पर चोट आई है और उनको किसी भी तरह से बेहतर से बेहतर इलाज मुहैया कराया जाए, इसके लिए प्रयास लगातार किए जा रहे हैं। और आपको तस्वीरें हम दिखा रहे हैं इस वक्त जो दुर्घटना स्थल पर एक, एक टेम्पररी शेड बनाया गया है, वहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे हैं हालात का जायजा लेने के लिए। खुद प्रधानमंत्री जो है इस वक्त अधिकारियों से बात करते हुए रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव उन्हें कुछ बता रहे हैं दुर्घटना के बाद क्या चुनौतियां यहां पर हैं। बहुत ज्यादा बिखरा हुआ पूरा आलम, पूरा मंजर जिसकी तस्वीरें लगातार हम आपको दिखा ही रहे थे। जो स्थिति है वो पूरी तरह से एक्सप्लेन की जा रही है प्रधानमंत्री को और आपको तस्वीरें हम दिखा रहे हैं। वहां पर मौजूद सुरक्षा कर्मचारियों के घेरे में इस वक्त मौजूद हैं प्रधानमंत्री, पूरी जानकारी ले रहे हैं। चूंकि जो लोग इस हादसे में हलाक हुए, जिन लोगों ने जान गंवाई, उनके परिजनों के तक उनकी सूचना सही तरीके से पहुंचे और उन डेड बॉडीज को ससम्मान उनके घर पहुंचाया जाए और जो घायलों को उपचार मिले, जो उनका सामान है वो उनके घर तक पहुंचे और यहां पर जो पूरा मंजर बिखरा हुआ है उसे कैसे नियंत्रित करना है, कैसे उसको समेटना है, इस पूरे मामले पर खुद प्रधानमंत्री को जानकारी देते हुए अधिकारियों को आप देख सकते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां से आगे निकल रहे हैं, आप देख सकते हैं तस्वीरों में, और खुद dharmendra pradhan और साथ में उनके ashwinivaishnav जो कि इसी क्षेत्र से आते हैं, उड़ीसा से आते हैं, और ऐसे में वहां पर किसी भी तरह की अव्यवस्था ना हो और कोई भी, चूंकि इतना बड़ा दुर्घटना ये हो गई और इस दुर्घटना के बाद अब कोशिश ये है कि अब भी हालात को संभाल लिया जाए, चूंकि किसी भी तरह का रेस्क्यू ऑपरेशन अगर किसी कोई कमी वहां न रहे। हालांकि कुछ स्थानीय लोग वहां पर जरूर पहुंचे हैं। ये लोग यहां पर क्या सिर्फ प्रधानमंत्री से मिलने आए हैं या इस हादसे से इनका कुछ कनेक्शन है या कुछ बात यहां पर, ये हालांकि मिलने के लिए प्रयास कर रहे हैं। अभी पुलिस कर्मचारी उन्हें रोक रहे हैं कि अभी आप मिल नहीं सकते हैं। अब क्या इस दुर्घटना में इनका कोई नुकसान हुआ है, क्या इस दुर्घटना से इनका कुछ कनेक्शन है या ये इस यात्रा में सवार थे जो बच गए हैं सौभाग्य से, क्या ये वही लोग हैं? ये पूरा एक अभी तस्वीरों में बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन कर पाना संभव नहीं है, लेकिन वहां पर कमांडोज की टीम मौजूद है, प्रधानमंत्री की सुरक्षा में लगे हुए लोग हैं और प्रधानमंत्री जो है वहां से आगे निकल चुके हैं। हालात का जायजा लेने के बाद वहां उन्होंने अधिकारियों से बातचीत की और अधिकारियों से चर्चा करने के बाद कैसे इस पूरे रेस्क्यू ऑपरेशन को पूरा किया जाएगा इसके बारे में अधिकारियों से वो चर्चा कर रहे थे। तस्वीरों में हमने आपको दिखाया और साथ ही जो ये जो पूरा दुर्घटना स्थल है इस वक्त वहां पर भारी संख्या में सुरक्षा बल मौजूद हैं। प्रधानमंत्री आगे जो उनका जो तय कार्यक्रम है उसके बारे में जानकारी ये मिल रही है कि इसके बाद प्रधानमंत्री उन घायलों से मुलाकात करने जाएंगे जो हॉस्पिटल में एडमिट हैं, जिनको चोट आई है इस पूरे हादसे में, इस रेल दुर्घटना में, इस वक्त अब तक के सबसे बड़े रेल दुर्घटना में जो लोग बच गए हैं, जिन्हें चोट आई है, जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जिन्हें रेस्क्यू के दौरान वहां से निकालकर घायल अवस्था में हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया है, जिनको प्रतिपल लगातार इलाज मुहैया करवाया जा रहा है, उसके बारे में जानकारी लेने, उनका हालचाल जानने, कोई समस्या अब उनके लिए तो नहीं है, ऐसे इस पर खुद प्रधानमंत्री इसका जायजा लेने के लिए जाएंगे। प्रधानमंत्री का आना या प्रधानमंत्री या किसी बड़े अधिकारी का यहां पर पहुंचना स्वाभाविक है। ये एक बड़ा दुखद और बहुत ही बड़ा दुर्घटना, बहुत ही बड़ी दुर्घटना है। खुद प्रधानमंत्री ने पहले सोशल मीडिया पर इस पर दुख जताया था और खुद इसके बारे में जायजा लेने के लिए मौके पर पहुंचे हैं। और चूंकि इसका एक, एक जो पूरा प्रभाव होता है, जो रेस्क्यू ऑपरेशन है, किसी भी तरह से कोई भी कमी यहां पर न हो, कोई कोर कसर, कोई ढिलाई ना हो, क्योंकि बहुत चुनौतीपूर्ण होता है ऐसे हालात में काम करना। बहुत ही ये एक बड़ी चुनौती होती है एक, एक ऐसी स्थिति में जहां पर आपके सामने ऐसे, ऐसा मंजर है जिसे देखकर ही रूह कांप जाए। ऐसे में आपको उसमें हिस्सा लेना है, आपको आपका उसमें, उसमें हिस्सा लेना, उसका, उसको ठीक तरीके से रेस्क्यू करना, ये भी एक बड़ी चुनौती होती है। विपरीत परिस्थितियां हैं, बहुत ही गर्मी है वहां पर, हालात एकदम अस्त व्यस्त हैं, सब कुछ वहां बिखरा हुआ है, फिर भी उस हालात में भी प्रधानमंत्री पहुंचे हैं और हालात का जायजा उन्होंने लिया है। काफी संख्या में लोग पहुंचे हुए हैं, आप देख सकते हैं तस्वीरों में। हालांकि सुरक्षा बल वहां पर मौजूद हैं, उन्हें रोक कर रखा हुआ है। प्रधानमंत्री की सुरक्षा का भी एक जिम्मा, एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी, और यहां पर प्रधानमंत्री खुद मौके पर पहुंचे। और देखिए फोन पर इस वक्त प्रधानमंत्री किसी से बात कर रहे हैं और हालात के बारे में जानकारी ली जा रही है। अधिकारियों ने पूरा एक्सप्लेन किया है और फोन पर इस वक्त प्रधानमंत्री किसी से मोबाइल पर बात कर रहे हैं। संभव है कि ये रेस्क्यू ऑपरेशन से जुड़ा कोई एक बड़ा कदम जिसके बारे में उन्हें जानकारी दी गई, इस हादसे के बारे में उन्होंने फोन पर किसी से अभी बात की है। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, फोन, मोबाइल फोन पर किसी से कॉल पर उन्होंने किस इस बारे में कुछ डिटेल्स दिए हैं, कुछ जानकारी, कुछ निर्देश उन्होंने दिए हैं कि इसके बारे में क्या वो, क्या वो रेस्क्यू ऑपरेशन के संबंध में निर्देश दिए गए हैं या फिर आगे की जो कार्रवाई की जाएगी या आगे घायलों से उनको जो मुलाकात करने के लिए जाना उसके बारे में, उसके संबंध में ये चर्चा है। ये क्या पूरा विषय, हालांकि अब से कुछ ही देर में ये स्पष्ट हो जाएगा, लेकिन प्रधानमंत्री पूरी तरह से इन्वॉल्व इस पूरे दुर्घटना के बाद। रेस्क्यू बिल्कुल सटीक तरीके से होना चाहिए और तय समय से पहले रेस्क्यू ऑपरेशन जल्द से जल्द खत्म होना चाहिए और जो लोग वहां पर फंसे हुए हैं उन्हें निकालने के लिए। और खुद प्रधानमंत्री जब यहां पर जायजा लेने के लिए पहुंचे, आप समझ सकते हैं ये बेहद गंभीर दुर्घटना हुई जिसके बाद खुद प्रधानमंत्री यहां पर पहुंचे हुए हैं और तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए फोन पर एक बार फिर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बात करते हुए, फोन किसी वजह से वो डिस्कनेक्ट हो गया था और फिर वापस वहां मौजूद स्थानीय अधिकारी ने प्रधानमंत्री को फोन पहुंचाया है। और ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जो इस, इस बारे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चर्चा संभव है कि कुछ जानकारी ले रहे हैं या निर्देश दे रहे हैं। हालांकि इस बारे में बहुत ज्यादा स्पष्ट अभी हम आपको नहीं बता सकते, लेकिन इस वक्त आप देख सकते हैं खुद प्रधानमंत्री पूरी यहां पर तत्परता के साथ वहां मौजूद है, डटे हुए हैं, जुटे हुए हैं। ये जो इस वक्त बात कर रहे हैं प्रधानमंत्री फोन पर, किसी को निर्देश दिए जा रहे हैं क्या इसके संबंध में, क्योंकि रेस्क्यू ऑपरेशन इस वक्त जारी है और ये फोन वापस लौटा दिया गया है उन अधिकारी को जिनका ये फोन था। और अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां पर हैं, केंद्रीय मंत्री dharmendra pradhan वहां पर हैं और रेल मंत्री ashwinivaishnav वहां पर डटे हुए हैं और किसी भी तरह की कोई कोताही, कोई कोर कसर यहाँ पर नहीं छोड़नी है और इसके लिए वहां पर किसी भी तरह की व्यवस्था में कोई कमी नहीं होनी चाहिए। इसके लिए वहां पर खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चर्चा करते हुए, बातचीत करते हुए और जो निर्देश दिए गए हैं सही समय पर सही तरीके से जो लोग वहां पर किसी तरह से इस हादसे का शिकार हुए और किसी न किसी रूप से, रूप में वो इससे जुड़े हुए, उनके लिए व्यवस्था वहां पर हो और पूरा जो ये दुर्घटना का कारण रहा वो जांच के बाद सामने आएगा।
ଅଡିଓ ହେଇଗଲା, ଏଇଟା ବନ୍ଦ ହେଇଗଲା କି?
लेकिन इसके बारे में अभी तक
ନା ଅଡିଓ ଆସୁନି? ମୁଁ ପଢିଲେ ଦେଖିଲୁ।
खुद प्रधानमंत्री जायजा ले रहे हैं। तस्वीरें हम आपको दिखा दें, ये, ये तस्वीरें जो है निश्चित रूप से काफी दुखद ये दुर्घटना रही, काफी दुखद ये हादसा रहा। 288 लोगों की जान चली गई। और आप देखिए तस्वीरों में इस वक्त खुद रेल मंत्री और प्रधानमंत्री और कुछ अधिकारी वहां पर हैं, वो बता रहे हैं। संभव है इस हादसे के बाद की क्या स्थिति रही और अब आगे कैसे इसको पूरे इस चुनौती से निपटना है, क्योंकि एक बहुत बड़ी ये चुनौती पूरे देश के लिए, ये एक बहुत बड़ी चुनौती है, पूरे देश के लिए ये एक दुख की घड़ी है। लेकिन इस चुनौती से निपटना है, इस संघर्ष से निकलना है और इस दुख की घड़ी में एक साथ डटकर खड़े रहना है, ये प्रयास होना चाहिए। और ये जो तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं, जो ओडिशा के balasore में रेल हादसा हुआ, उस रेल हादसे के बाद प्रधानमंत्री खुद पहुंचे हैं जायजा लेने के लिए और पूरा दुर्घटना स्थल का उन्होंने मुआयना किया और उसके बाद एक जो एक टेम्परेरी एक जो कक्ष वहां पर बनाया गया, टेम्परेरी एक रूम वहां पर शेड जो बनाया गया है, चूंकि बहुत गर्मी इस वक्त वहां पर है और इस विकट गर्मी में इस बेहद गंभीर चुनौतीपूर्ण हादसे के बाद जो सब कुछ वहां पर बिखरा हुआ है, इस, इस हादसे ने जिसने सब कुछ बिख-, बिखरा कर रख दिया है, उसे कैसे समेटना है, कैसे उससे हमें इस चुनौती को पार पाना है, इसके बारे में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अधिकारियों को निर्देशित करते हुए क्या व्यवस्थाएं हैं, कैसे काम हो रहा है और इसके बारे में खुद प्रधानमंत्री जानकारी लेते हुए केंद्रीय दोनों सहयोगी जो उनके हैं, शिक्षा मंत्री हैं और केंद्रीय रेल मंत्री हैं, दोनों ही उनके साथ मौजूद हैं और आगे इस तरह की हालात को कैसे निपटना है, इससे इसके बारे में खुद जानकारी लेने के बाद अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां से निकले हैं। और इस बीच जो लोग वहां पर हैं वो किसी किसी वजह से प्रधानमंत्री से संभव है कि मिलना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, क्योंकि यहां पर काफी संख्या में लोग पहुंचे हुए हैं और हालात का जायजा लेने पहुंचे प्रधानमंत्री से कुछ लोग वहां पर हैं जो मिलना चाहते हैं। हालांकि पुलिस के जो कर्मचारी हैं उन्होंने उन्हें रोका हुआ है, क्या कारण है हालांकि ये अभी बहुत स्पष्ट नहीं है। तस्वीरें हम आपको जो दिखा रहे हैं, हादसे के बाद वहां पर जो घायलों को शेड मुहैया कराने के लिए किसी तरह से उन्हें वहां से उठाकर एक सही उचित स्थान पर लाकर उन्हें जो प्राथमिक उपचार दिए जाने के लिए शेड बनाया गया था, तस्वीरें हम आपको दिखा रहे थे उसके बारे में। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये, ये जब यहां पहुंचे थे उस वक्त की हम ये तस्वीरें दिखा रहे हैं, जब हालात का जायजा लेने के लिए खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दोनों ही अपने सहयोगियों के साथ यहां घटनास्थल पर जायजा लेने के लिए पहुंचे थे और वहां मौजूद लोगों से हाथ जोड़कर प्रधानमंत्री ने जो है इस, इस दुख की घड़ी में सहयोग की अपील की। एक तरह से हाथ जोड़कर एक, एक मौखिक नहीं बल्कि सांकेतिक एक जो दुख प्रकट किया प्रधानमंत्री ने हाथ जोड़कर सभी के सामने। और वहां मौजूद जो लोग हैं वो भी प्रधानमंत्री को अपने बीच देखकर कुछ ढांढस, कुछ सांत्वना उन्हें महसूस हुई होगी और शांति बनाए रखने के लिए, चूंकि यहाँ के लोकल हैं, उड़ीसा के हैं, dharmendra pradhan मुंह पर उंगली रखकर इशारा कर रहे हैं, संकेत कर रहे हैं कि अब, अब शांति बनाए रखें। और चूंकि ये बेहद गंभीर चुनौतीपूर्ण ये परिस्थिति है, इससे निपटना बेहद जरूरी है। और ऐसे में जो ये पूरे देश के लिए एक बड़ी चुनौती है, उड़ीसा वासियों के लिए ही नहीं बल्कि पूरे देश के लिए ये एक बड़ी चुनौती है। इस चुनौती से निपटने के लिए सभी का सहयोग आवश्यक है। हाथ जोड़कर प्रधानमंत्री ने सभी के सामने एक जो सांकेतिक दुख प्रकट किया, उसकी तस्वीर आप देखिए यहाँ इस वक्त खुद, चूंकि जो बोगियां हैं जहां तहां बिखरी हुई हैं, लोग जो इस हादसे का शिकार हुए किसी न किसी रूप में इससे जुड़े हुए हैं, चूंकि ये हादसा सभी के लिए दुखद है। दो लोग जो भले ही किसी और परिवार के थे लेकिन भारतीय नागरिक थे, किसी परिवार की शान थे, किसी परिवार की जान थे, एक चिराग थे, लेकिन वो अब बुझ चुके हैं और इस दुख की घड़ी में सभी एक साथ हैं। और खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पर हालात का जायजा लेने के लिए पहुंचे थे अपने कैबिनेट के दोनों प्रमुख सहयोगियों के साथ, जिसमें केंद्रीय शिक्षा मंत्री और रेल मंत्री जो दोनों इसी क्षेत्र से आते हैं, उन दोनों को अपने साथ में लेकर प्रधानमंत्री हालात का जायजा लेने के लिए पहुंचे थे। और वहां काफी संख्या में स्थानीय लोग भी आप पहुंचे, एनडीआरएफ, एसडीआरएफ और सुरक्षा बल जो लगातार सभी इस ऑपरेशन में जुटे हुए हैं, चूंकि सभी के सहयोग की आवश्यकता है। बिना सहयोग के यहां इस, इस बड़ी चुनौती से पार पाना, इस बड़ी चुनौती से उबर पाना लगभग असंभव सा प्रतीत हो रहा था। और अब चूंकि सहयोग सभी का मिल रहा है और खुद dharmendra pradhan ने सभी के सहयोग की अपील वहां पर की, मुंह पर उंगली रखकर इशारा किया, शांति बनाए रखें। हालांकि इस, इस अब जो तस्वीर को आप देख रहे हैं, इसके बाद एक और तस्वीर आपको देखने को मिलेगी जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां घायलों से मुलाकात करने के लिए जाएंगे। उसकी कोशिश हम करेंगे कि सीधी तस्वीरें आप तक पहुंचाएं। जिस तरह अभी प्रधानमंत्री यहां पे जायजा ले रहे थे, किन लोगों को यहां से घायलों को कहां भेजा गया है, उनके परिवार वालों को इसकी सूचना है, कैसे उनसे उनको मिलाया जाए परिवार वालों को जिनको इसके बारे में जानकारी नहीं है, और इसके लिए और क्या स्थिति आगे, किन किन वजहों से ये सब कुछ हुआ, इसके बारे में हालांकि इन्वेस्टिगेशन शुरू होगी, कुछ समय लगेगा, लेकिन जो प्रथम दृष्टया जो आगे सामने एक बड़ी चुनौती है कि ये जो बिखरे हुए बोगियां हैं इन्हें समेटा जाए, जो बिखरा हुआ सामान है उन्हें उन तक पहुंचाया जाए जिसके, जिसका ये सामान है, और जिन लोगों को यहां पर इस हादसे की वजह से बहुत असुविधा हुई है उन्हें किसी तरह से राहत पहुंचाई जाए। ये खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का प्रयास।